तो ये है चिकन दो प्याज़ा, बिल्कुल restaurant style must try recipe है और जो चिकन नहीं खाते हैं वो मशरूम ऐड कर सकते हैं। Welcome back to my channel, मैं हूँ शिखा। होपफुली आप सभी अच्छे होंगे। तो चलिए डिले ना करते हुए रेसिपी शुरू करते हैं।
तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे आधा किलो से थोड़ा एक्स्ट्रा चिकन थाइज ली हैं। ये boneless हैं, इन्हें मैंने करी पीसेस में काट लिया है। 700 ग्राम मेरी ये चिकन थाइज हैं। तो सबसे पहले हम marination करके रख देंगे ताकि आप बाकी की तैयारी करें और चिकन हमारा इतने मैरिनेट होता रहेगा। हाफ टी स्पून सॉल्ट ऐड करूँगी, ज़्यादा सॉल्ट ऐड नहीं करना क्योंकि सॉल्ट फिर हम बाद में करी में भी ऐड करना है। वन फोर टी स्पून यहाँ पे मैंने हल्दी ऐड कर दी है, ginger garlic paste. बस इतनी ही marination करनी है। इसे अच्छे से मिक्स करके आप इसे आधा घंटा, एक घंटा, अगर आपके पास ज़्यादा टाइम है तो आप वन आवर के लिए इसे छोड़ सकते हो, या मिनिमम आपको इसे आधे घंटे के लिए छोड़ना है marination में। आप इसे कवर करके फ्रिज में रख देना। बस ये अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब मैं इसे कवर करके एक घंटे के लिए मैं इसे फ्रिज में रख दूँगी।
तो इतने हमारा चिकन मैरिनेट होगा। साइड में हम अनियन रेडी कर लेते हैं, जो हमें अनियन डालनी है। यहाँ मैंने वन टेबल स्पून ऑयल ऐड किया है और ये वन मीडियम साइज़ की अनियन है जिसे मैंने cubes में कट कर लिया है। अब इसे फोर टू फाइव मिनट्स तक सौटे करना है ऑयल में। बिल्कुल हमें क्रंच रहने देना है अनियन में, अनियन को बिल्कुल ही गलाना नहीं है। तो यहाँ अनियन हो चुके हैं। अब मैं कढ़ाई रख दूँगी और उसमें मैं डेढ़ चमचा सरसों का तेल डालूँगी, यानी mustard oil. और ऑयल को बहुत ही अच्छे से हीट करना है जब तक कि उसका कलर चेंज ना हो जाए। यहाँ मैंने बिल्कुल थोड़ा सा सॉल्ट ऐड किया है ताकि आंखों में ना लगे तेल। अब यहाँ मैं थोड़े खड़े मसाले ऐड कर लूँगी। वन टेबलस्पून जीरा, एक दालचीनी का टुकड़ा, दो तेज़पत्ता, एक बड़ी इलायची, दो छोटी इलायची और तीन से चार लौंग। अब इन मसालों को अच्छे से भून लेना है। जब ये भून जाएं तो मैंने दो मीडियम साइज़ की अनियंस को finely chop करके रखा हुआ था। अब मैं अनियन ऐड कर दूंगी और अनियन को भी बहुत ही अच्छे से रोस्ट करना है। तो अनियन को भूनने में चार से पाँच मिनट लग जाएंगे। इतने हमारी अनियन रोस्ट हो रही हैं। मैं साइड में आपको मसाले बता देती हूँ कौन-कौन से मसाले जाएंगे। यहाँ पे मैंने डेढ़ चम्मच यानी one and half tablespoon Kashmiri मिर्च ली है, रेड चिली, और ये वन टेबल स्पून मेरा जीरा पाउडर है, हा, हाफ टेबल स्पून हल्दी पाउडर और टू टेबल स्पून धनिया पाउडर। और ये मैंने लिया है one tablespoon kitchen king Masala. आप किसी भी कंपनी का मसाला ले लेना, सबको मिक्स कर लेना है अच्छे से। और ये साइड में मेरी अनियन भी ऑलमोस्ट हो गई हैं। अब यहाँ पे मैं one tablespoon ginger garlic paste यानी अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर दूंगी। इसे भी अच्छे से भूनना है जब तक का इसकी रॉनेस ना निकल जाए, जब तक ये रॉ फ्लेवर ना निकल जाए इसका। तो बस मसाले ही इसमें अच्छे से भूनने होते हैं इस सब्ज़ी में। सबसे जो मेन काम होता है ना चिकन दो प्याज़ा या मशरूम दो प्याज़ा का, वो यही होता है कि आपको मसालों को बहुत ही अच्छे से भुनाई करनी है।
अब यहाँ ये मैंने अपने जो हमने मसाले का बनाया था मिक्सचर वो ऐड कर दिया है। अब इन मसालों को भी मैं अच्छे से भुनूँगी और यहाँ पे थोड़ा सा पानी ऐड कर लेंगे ताकि हमारे जो मसाले हैं वो जले ना। तो यहाँ मैंने कर लिया है पानी ऐड थोड़ा सा, तब ये मसाले जलेंगे नहीं और आपको मीडियम फ्लेम पर ही इन्हें रोस्ट करना है। चार से पाँच मिनट तक मसालों को भूनने के बाद अब यहाँ पे मैं ऐड कर दूँगी दो टमाटर की मैंने प्यूरी जैसे बना लिया है, दो मीडियम साइज़ के मैंने टमाटर लिए थे और अब इन्हें भी ऐड कर लेंगे और टमाटर को भी अच्छे से भूनना है ताकि जो इसका रॉ फ्लेवर है वो निकल जाए और मसालों को हमें मीडियम फ्लेम पर भूनते जाना है जब तक कि मसालों से ऑयल सेपरेट ना हो जाए, ऑयल अलग ना हो जाए। तो बस मैंने यहाँ पे ढक के रख दिया है। अब मैं थोड़ा सा इसे पकाऊंगी मसाले को। आप देख सकते हो कि मेरे मसाले हो चुके हैं ऑलमोस्ट, ऑयल अलग हो गया है और जो मेरा मसाला है वो उसने ऑयल छोड़ दिया है। तो जब मसाले भून जाएंगे, ऑयल अलग हो जाएगा। यहाँ मैंने ये 10 से 12 काजू लिए थे। मैंने इसका पेस्ट कैसे बनाया, मैंने इसमें थोड़ा सा मिल्क ऐड किया था, मैंने पानी ऐड नहीं किया और उससे मैंने मिक्सी में घुमा लिया है। ये ऐसा प्यूरी जैसा बन जाएगा। तो इसमें क्या होगा, एंड में आपको क्रीम ऐड करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी अगर आप इसमें मिल्क ऐड करके काजू का पेस्ट बनाओगे तो। तो काजू आपको पहले नहीं डालने हैं, अदरवाइज़ जो आपका मसाला है वो नीचे लगने लगेगा, क्योंकि काजू चिपकने लगता है, चाहे आपका नॉन स्टिक पैन हो। तो काजू को हमें बाद में ही डालना है जब आपके मसाले प्रॉपर भून जाएं अच्छे से। तो यहाँ पे मैं वन टेबलस्पून सॉल्ट ऐड कर दिया है मैंने। जब मसाले भून जाएँ सॉल्ट भी तभी ऐड करना है। और अब ये आ गया है हमारा मैरिनेटेड चिकन। अब हम चिकन ऐड कर देंगे क्योंकि हमारा मसाला जो है वो रेडी है, बिल्कुल अच्छे से भुन चुका है। और अब चिकन को इसमें मीडियम फ्लेम पर आपको एटलीस्ट चौदह से पंद्रह मिनट तक पकाना है और बीच-बीच में आपको चिकन को चलाते रहना है। मैं अभी पानी नहीं डालूंगी क्योंकि चिकन भी अपना पानी छोड़ेगा। आप चाहें तो थोड़ा सा पानी डाल सकते हैं, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपको किस कंसिस्टेंसी की ग्रेवी चाहिए। मुझे थोड़ी सी थिक चाहिए तो मशरूम Do Pyaza या चिकन दो प्याज़ा, कोई भी दो प्याज़ा हो, उसमें थोड़ी थिक सी होता है, थिक होती है वो ग्रेवी तो ही अच्छी लगती है। तो आप इसमें थोड़ा सा पानी तब डाल सकते हो। बस इसे चौदह से पंद्रह मिनट तक आप इसे ढक के रखना, बीच बीच में चलाते रहना, तो आपकी सब्ज़ी हो जाएगी रेडी। और जब ये चिकन गल जाएगा उसके बाद हमने जो अनियन रोस्ट की थी यहाँ मैंने वो ऐड कर दी है और बस हमारा अब चिकन हो चुका है रेडी। इसमें ढेर सारा आप धनिया, फ्रेश धनिया डाल लेना। अभी मेरे पास नहीं है तो मैंने नहीं ऐड किया धनिया। तो आप देख सकते हो चिकन का कितना ही प्यारा कलर आया है। अब यहाँ पे मैं ऐड कर रही हूँ भुनी हुई कसूरी मेथी। जब आपका चिकन गल जाए और सब हो जाए तब ये आप garam masala, यहाँ मैंने हाफ़ टी स्पून garam masala भी ऐड कर दिया है। और ये मैं कुछ जूलियन में कटे हुए अदरक के कतरे और ये थोड़ी हरी मिर्च ऐड कर रही हूँ। मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कर लेना।
इतनी अच्छी ग्रेवी बनकर रेडी होती है ना कि आप रेस्टोरेंट का दो प्याज़ा भूल जाएँगे अगर आप ये रेसिपी ट्राई करेंगे। ये मस्ट ट्राई रेसिपी है, ज़रूर ट्राई करना इसे। आप देख सकते हो चिकन की जो ग्रेवी का है सारा, उसमें चिकन में बिल्कुल अच्छे से मसाला जा चुका है और आप इसकी कंसिस्टेंसी देख लो, बिल्कुल ही resstorant style लग रहा है ना चिकन दो प्याज़ा। तो ज़रूर रेसिपी ट्राई करना और अगर आप नहीं खाते हैं चिकन तो आप मशरूम से भी बना सकते हो, बिल्कुल ही आपका वो मशरूम दो प्याज़ा बिल्कुल resstorant style ही बनेगा। तो होपफुली आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो और अब मैं इसे यहाँ पे सर्व कर लूँगी। अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करना भी मत भूलना। तो ऐसी ही अच्छी अच्छी रेसिपीज़ के साथ मैं मिलती रहूँगी आपको। थैंक्स फॉर वॉचिंग। मिलती हूँ अगली वीडियो में।